नमस्कार दोस्तों तो आज हमने ताज़ा ताज़ा मेथी से एकदम क्रंची नाश्ता बनाए हैं। तो देख सकते हैं एकदम कितना क्रंची बना है। तो इसको बनाने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा तो मेरा वीडियो एंड तक देखिए। मैं इसमें एक सीक्रेट चीज़ डालने वाली हूँ, इसके लिए वीडियो एंड तक देखिए। तो देखिए हमने ताज़ा ताज़ा मेथी ले ली है तो इसका सिर्फ़ पत्ता पत्ता हमें तोड़ना है। तो पत्ते पत्ते हमने ले लिए दोस्तों। तो अभी हम मेथी को कम से कम दो तीन पानी में धोएँगे, क्योंकि मेथी में मिट्टी बहुत रहती है दोस्तों, तो कम से कम तीन पानी में आप धोइए। और इसको फिर हम बारीक बारीक काट लेंगे, क्योंकि पुड़िया है ना, बारीक बारीक काटेंगे तो ये अच्छे से पुड़िया बन पाएगी, नहीं तो बड़े बड़े रहेंगे ना तो बाहर निकल जाएँगे, फिर पुड़िया का इतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो अभी हमने दस कलियाँ ले ली है और दो हरी मिर्ची ले ली छोटी छोटी और कूट लेंगे, अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। देखिए पेस्ट बन चुका है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो हमने एक कटोरी मेथी ले ली है, उसी के बराबर एक कटोरी हमने गेहूँ का आटा ले लिया है, आधी कटोरी हम ले लेंगे रवा। तो रवे से बहुत अच्छा क्रंची नाश्ता बनता है। तो अभी हम एक चम्मच अजवाइन ले लेंगे, उसको अच्छे से हाथ से मसल के डाल देंगे ताकि खुशबू और टेस्ट बहुत अच्छा आए। लहसुन मिर्ची का पेस्ट हमने डाल दिया है, थोड़ा सा हरा धनिया डाला है, स्वाद अनुसार हम डालेंगे नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच आधे से भी कम गरम मसाला, एक चम्मच तेल और एक बड़ा चम्मच हम डाल देंगे तिल और अच्छे से हाथ से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों वीडियो देखते रहिए, बहुत टेस्टी नाश्ता बनने वाला है। तो हमारा सीक्रेट ये है कि थोड़ा सा तिल डालेंगे ना तो बहुत अच्छा टेस्टी नाश्ता बनेगा। और मैं आपको सीक्रेट बातें बताने वाली हूँ तो वीडियो एंड तक देखते रहिए। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटे को गूंद लीजिए, हमें गीला नहीं गूंदना है आटे को, मीडियम ही गूंदना है, एकदम गीला भी नहीं और एकदम कठोर भी नहीं। तो आप देख सकते हैं ऐसा गूंदना है, ऐसा गूंदिए कि हमारी पूड़ी बन, बनाते समय एकदम चिपके ना, अच्छे से हम उसको बेल पाए। तो देखिए ऐसा लोई बना लीजिए, लंबा लंबा रोल बना लीजिए और छोटा छोटा लोई तोड़ दीजिए। तो अभी हाथ पे हम थोड़ा सा तेल लगा लेंगे, फिर ऐसे गोल गोल करके लोई बना देंगे और दबा देंगे। देख सकते हैं आप, तो छोटी छोटी हमने लोइयाँ बना ली है सब। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आपका एक सब्सक्राइब और एक लाइक हमें बहुत खुशी देता है। तो सब्सक्राइब तो बिल्कुल फ्री में होता है, तो कर लीजिए। लाल कलर का बटन है, बिल्कुल दबा दीजिए। तो देखिए चकले बेलन पे हमने थोड़ा सा तेल लगा लिया है, पूड़ी को बेल लिया है। देख सकते हैं एकदम बिल्कुल पतला हमने नहीं किया है, इतना बेला है, थोड़ा सा जाड़ा रखा है हमने। और इसमें हम छेद नहीं करेंगे क्योंकि हमने रवा डाला तो वो बिल्कुल भी, और मसालेदार पूड़ियाँ है ना तो बिल्कुल भी ये फूलने वाली नहीं है, तो इसके लिए हम चाकू से छेद नहीं करेंगे तो चलेगा। तो देखिए हमारा तेल बिल्कुल गर्म हो चुका है, तो हमने पूड़ी पूड़ियों को डाल दिया इसके अंदर। तो दोस्तों आँच हमें बिल्कुल धीमी ही रखनी है, धीमी ही आँच पे हमको इसको बनाना है। अगर आँच तेज रहेगी तो ऊपर ऊपर से लाल हो जाएगी लेकिन क्रंची नहीं बनेगी। इसके लिए मीडियम आँच पे हमें इसे चलाते रहना है। फिर थोड़ी देर के बाद पलट दीजिए, फिर देखिए देखिए लाल हो गई है, फिर एक बार पलट दीजिए। तो देखिए कलर चेंज हो गया और धीमी आंच पे रखा तो ये बिल्कुल एकदम क्रंची बनी है। तो दोस्तों नाश्ता बहुत अच्छा बना है, चाय के साथ खाइए, दोस्तों को खिलाइए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए।